नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz और आज के वीडियो में हम बात करेंगे JPSC के एक बहुत ही अच्छे बुक के बारे में, सामान्य अध्ययन के बारे में हम बात करेंगे। और ये जो दोस्तों सामान्य अध्ययन का बुक है JPSC का, पेपर वन और पेपर टू दोनों परीक्षाओं के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपके पास तो पता ही आप लोग को कि काफ़ी कम टाइम बचा हुआ है JPSC के लिए। दो मार्च को, दो मई को, सॉरी, दो मई को JPSC का एग्जाम है, तो इतने कम दिनों में आप कैसे तैयारी करेंगे, तो इसके लिए एक बहुत ही बेहतरीन बुक है प्रभात पब्लिकेशन का। और ये दोस्तों बुक मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, तो इसलिए इस बुक पे मैंने सोचा कि वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड करवाना चाहिए। और ये बुक आपका काफ़ी जल्दी तैयारी करवा देगा। बुक में सभी कुछ दिया हुआ है, पेपर वन और पेपर टू दोनों को कवर करेगा। पता होगा आप लोगों को पेपर वन दो सौ नंबर का एग्जाम होगा और पेपर टू भी दो सौ नंबर का एग्जाम होगा, मतलब चार सौ नंबर का एग्जाम होगा। और आपके पास टाइम ज़्यादा नहीं बचा हुआ है, तो आपके पास स्टडी मटेरियल भी सीमित मात्रा में होना चाहिए इस एग्जाम के लिए, ताकि आप अच्छे से तैयारी कर पाए। तो जैसा कि मैंने बताया, यहाँ यहाँ पे क्या है, पेपर वन और पेपर टू दोनों को कवर किया गया है। और इसका जो एडिशन आप लीजिएगा, नवीनतम लीजिएगा, जिसका दाम है, जिसका प्राइस है आठ सौ पच्चीस रुपये। और इस बुक में अगर आप देखेंगे, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे देखिएगा टॉप पे, भारत का इतिहास, भारत का भूगोल, भारतीय राज्य व्यवस्था, आर्थिक एवं धारणीय विकास, विकास विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, झारखंड सामान्य ज्ञान और अन्य विविध तथ्य, नवीनतम Solved Paper के साथ है Sanjay Singh IPS द्वारा इस बुक को लिखा गया। ठीक है, चलिए तो इस बुक को अब हम देखते हैं, इस बुक में और क्या-क्या दिया हुआ है। यहाँ पे अगर आप पहले पेज पे चलते हैं तो सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा सिलेबस देखने को मिलेगा। सिलेबस आप देख पा रहे होंगे, डिटेल सिलेबस आपको देखने को मिलेगा कि कितने नंबर का क्या पूछा जाएगा प्रीलिम्स पेपर वन में, ठीक है, प्रीलिम्स के पेपर वन में। उसके बाद अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये वाला, तो यहाँ भी आपको क्या दिख रहा होगा, सामान्य अध्ययन पेपर टू, दो घंटे का एग्जाम होगा। आ, कौन सा सेक्शन, कौन सा क्वेश्चन, कौन सा टॉपिक कितने नंबर का आएगा वो आपको डिटेल में यहाँ दिया गया। ये आपको ऑफिशियल सिलेबस में भी देखने को मिल जाएगा ये चीज़, ठीक है ना। आगे देखिएगा, आगे विषय सूची को देखिएगा, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है विषय सूची। अब इस विषय सूची में क्या दिया हुआ है, यहाँ देखिएगा, विषय सूची में आपको 2016, 2016 पेपर वन, पेपर टू, 2013 का पेपर सॉल्व किया गया है यहाँ पे। उसके बाद भारत का प्राचीन इतिहास दिया हुआ है, और प्राचीन इतिहास में अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो इतिहास के स्रोत है, दिख रहा होगा आप लोग को इतिहास के स्रोत, मतलब प्राचीन इतिहास में जो भी होता है वो कवर किया गया 336 पेज में, एक से लेके 123 पेज में हिस्ट्री को कवर किया गया। तो बहुत जल्द आप हिस्ट्री को कवर कर लीजिएगा। मध्यकालीन भारत में सैंतीस से लेके अड़सठ तक के पेज कवर किया गया मध्यकालीन भारत में 37 से 68 है। भूगोल में देखिएगा आधुनिक भारत को भी कवर किया गया, स्वतंत्रता आंदोलन को इन्होंने अलग से कवर किया है। तो ये बहुत अच्छा पॉइंट मुझे लगा कि स्वतंत्रता आंदोलन से रिलेटेड आपको एक साथ क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। उसके बाद भूगोल के बारे में बात करें तो एक सौ छियानवे पेज में भूगोल को कवर किया है इन्होंने, ठीक है। एक ही बुक में डिटेल भी दे दिया और हर टॉपिक जब खत्म होगा तो उसके बाद ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी इन्होंने दिया हुआ है, ठीक है। भौतिक भूगोल हो गया, आर्थिक भूगोल हो गया, भारत का भूगोल हो गया, भारत का आर्थिक भूगोल हो गया, पर्यावरण हो गया, ठीक है, सब कुछ कवर किया गया, कुछ भी आपका बचेगा नहीं। भारतीय राज्य व्यवस्था एक से लेके 131 पेज में कवर किया गया, जैसे भारतीय संविधान हो गया, भारतीय कार्यपालिका हो गया, पंचायती राज्य ई गवर्नेंस हो गया, न्यायपालिका हो गया, संस्थाएँ हो गया, संविधान में संशोधन हो गया, लोक प्रशासन एवं शासन शासन हो गया, तो ये सब कवर किया गया। आर्थिक एवं धारणीय विकास हो गया एक से लेके 170 पेज तक, ठीक है। राजकोषीय नीति, राजकोषीय नीति हो गया, भारत की जनसंख्या एवं विकास नीति हो गया। तो यहाँ पे एक टॉपिक है आर्थिक एवं धारणीय विकास, 170 पेज में इसको कवर किया गया है, ठीक है। और उसके बाद अगर हम देखें साइंस और टेक आपको दिख रहा होगा यहाँ पे एक से लेके 124 पेज में, जिसमें भौतिक विज्ञान को, रसायन विज्ञान को, जीव विज्ञान को, कृषि विज्ञान को, पशुपालन विज्ञान, सूचना एवं संचार विज्ञान। फिर उसके बाद अगर आप देखेंगे तो झारखंड सामान्य विज्ञान आपको दिख रहा होगा, ठीक है। झारखंड सामान्य विज्ञान यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ झारखंड सामान्य ज्ञान विज्ञान, ठीक है, देखिएगा। तो झारखंड सामान्य विज्ञान में क्या कवर किया गया, झारखंड का इतिहास कवर किया गया, झारखंड का ये सब कवर किया गया, मतलब झारखंड के बारे में एक से लेके 148 पेज में यहाँ कवर किया गया है, ठीक है। और फिर उसके बाद मिसलेनियस एक से लेके एक सौ इक्यासी पेज में कवर किया गया। सबसे पहले पेज में आप जाएंगे तो यहाँ पे दिखेगा आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर 2016 में जो पूछा गया था उसको यहाँ दिया गया है। और यहाँ पे शुरुआत में क्वेश्चन, उसके बाद उसका व्याख्या डिटेल में आपको देखने को मिलने वाला है। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे झारखंड लोक सेवा आयोग परीक्षा Paper 2, यहाँ भी आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा 100 क्वेश्चन, उसके बाद आपको डिटेल सॉल्यूशन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे दिया नहीं है इन्होंने डिटेल सॉल्यूशन। 2013 वाले में देखेंगे तो उसका पहले एक पेपर दिया है, फिर उसके बाद उसका व्याख्या दिया गया है, ठीक है ना। यहाँ पे तो अच्छा बुक है दोस्तों। जैसे मान लीजिए कि हिस्ट्री खत्म होता है तो हिस्ट्री खत्म होने के बाद ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको मिलेगा पूरे कंप्लीट हिस्ट्री से, 100 क्वेश्चन आपको दिया गया है यहाँ पे हिस्ट्री से, ठीक है। हर एक टॉपिक खत्म होगा, उसके बाद आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को मिलेगा, पहले क्वेश्चन देखने को मिलेगा, फिर उसका व्याख्या देखने को मिलेगा, ठीक है। तो बुक अच्छा है दोस्तों, आप चाहे तो इस बुक को ले सकते हैं। व्याख्या ठीक ठाक दिया है, खराब नहीं दिया है। जैसे ये देखिए आधुनिक भारत हुआ, अब आधुनिक भारत के बारे में कौन कौन सा टॉपिक है इन्होंने बताया, ये शुरुआत में ही इन्होंने लिख दिया, सारे टॉपिक को यहाँ कवर किया गया है। अब जैसे ही ये आधुनिक भारत हिस्ट्री में खत्म होगा उसके बाद आपको 100 क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे आधुनिक भारत के, ठीक है ना। आधुनिक भारत के सौ क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे और उनका डिटेल सॉल्यूशन भी देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों बुक बहुत अच्छा है, बुक के में कोई कमी नहीं है। एक ही बुक से आपका पेपर वन भी तैयार हो जाएगा, पेपर टू भी तैयार हो जाएगा और साइंस को भी अच्छे तरीके से इन्होंने लिखा हुआ है, काफ़ी अच्छे तरीके से। जैसे देखिए झारखंड के बारे में, झारखंड का तथा झारखंड का तथा भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन एक साथ इन्होंने दिया हुआ है। हर एक टॉपिक खत्म हो रहा है, उसके बाद क्वेश्चन भी इन्होंने प्रोवाइड करवा दिया है, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा। ठीक है, झारखंड का इतिहास हो गया। अब झारखंड के इतिहास देखिए, झारखंड का इतिहास खत्म हुआ, उसके बाद इन्होंने सौ क्वेश्चन का सेट बना के दे दिया। ठीक है, और उसका सॉल्यूशन भी दिया हुआ है इन्होंने, अच्छा दिया हुआ है। ठीक है, तो व्याख्या भी दिया हुआ है। तो ये चीज़ मुझे अच्छा लगा कि हर एक टॉपिक खत्म हो रहा है और उसका डिटेल सॉल्यूशन है, तो ये बहुत अच्छा लगा मुझे दोस्तों। और अच्छी बुक है ये, इस बुक को आपको लेना चाहिए। अगर हम बात करें कुल पेज के बारे में, तो कुल पेज यहाँ पे हो सकता है लगभग बारह सौ से लेके पंद्रह सौ पेज हो सकता है। ठीक है, प्राइस के बारे में अगर बात करें तो प्राइस है आठ सौ पच्चीस रुपये। मैंने यहाँ बोकारो झारखंड से इस बुक को लिया, तो इसलिए इस बुक को मुझे चालीस परसेंट डिस्काउंट पे देखने को मिल गया और चालीस परसेंट डिस्काउंट देने के बाद चार सौ पंचानवे रुपये में ये बुक मुझे मिल गया। एक और बुक आता है झारखंड का केवल सामान्य ज्ञान संपूर्ण जानकारी। अगर आप मेंस में क्वालिफाई होते हैं तो इस बुक को परचेज कर सकते हैं, बट प्रीलिम्स के लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इसी बुक को स्टडी कीजिए। ये बुक बहुत ज़्यादा उपयोगी होने वाला है प्रीलिम्स के लिए। ठीक है, इस बुक को आप परचेज कीजिए, बहुत अच्छा बुक है। जो ये बुक का नाम मैं फिर से बताता हूँ, IPS Sanjay Singh के द्वारा लिखा गया है, प्रभात पब्लिकेशन का बुक है। ठीक है, सामान्य अध्ययन का paper one paper two latest edition लीजिएगा। लेटेस्ट एडिशन का जो प्राइस है आठ सौ पच्चीस रुपये प्राइस है। ठीक है, इतना आप लोग ध्यान रखिएगा। और इसके अलावा किसी का कोई डाउट होगा तो आप लोग कमेंट करके मुझसे पूछिएगा। बुक का खास पॉइंट मैंने बता दिया है कि इसमें Solved Paper भी दिया हुआ है, नवीनतम सॉल्व Solved Paper दिया हुआ है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर दिए हुए हैं। और JPSC में जितने भी पोर्शन कवर होते हैं उन सभी पोर्शन को कवर किया गया है पेपर वन और पेपर टू का। तो अगर इस बुक से आप स्टडी करते हैं तो बहुत जल्द अपने आप को तैयार कर सकते हैं JPSC Prelims के एग्जाम के लिए। मेंस के लिए आपको अलग तरीके से मेहनत करना होगा, बट ये बुक आपको प्रीलिम्स से निकलवा सकता है, प्रीलिम्स में आप बेहतर कर सकते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूं कि आज का दिन आप लोगों का काफ़ी अच्छा रहे। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.